नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मध्य प्रदेश के Current Affairs में और साथ में हम राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों देखने वाले हैं। मैं हूं नीलेश और आप सभी का exam guruji के Current Affairs में स्वागत करता हूं। करंट अफेयर की शुरुआत हमेशा की तरह आपको जानकारी के साथ, यदि आप mppsc 2025 को लेकर के टारगेट हैं तो आप exam guruji के सारथी प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों ने इसको ज्वाइन किया हुआ है। इसमें आपकी प्री और मेंस दोनों की तैयारी साथ में करवाई जाती है। मुख्य परीक्षा के नोट्स, प्रिंटेड नोट्स आपको इसमें दिए जाएंगे। आपका डे बाय डे का पूरा एक प्रॉपर शेड्यूल होता है जिसको आपको फॉलो किया जाता है, फॉलो करवाया जाता है, कॉपियाँ चेक की जाती हैं। बहुत कुछ है इस प्रोग्राम के साथ। इसकी ज़्यादा जानकारी आपको नीचे दिए गए नंबर पर मिल जाएगी। शुरुआत करेंगे पिछले जो Current Affairs था हमारा वीक था उसके रिवीजन के साथ। अभी हाल ही में क्या हुआ, पिछड़ी जनजाति के लिए, जो विशेष पिछड़ी जनजाति यानी पीवीजीटी के लिए एक बटालियन के गठन करने का मुख्यमंत्री के द्वारा घोषणा की गई है और ये एक शौर्य संकल्प योजना करके होगी जिसके माध्यम से इसका गठन किया जाएगा। विनोबा शिवम राज्य स्कूल रतलाम में है जो कि अभी वैश्विक स्तर पर जिसको सम्मानित किया गया है। हाल ही में उज्जैन के जो दुग्ध संघ है इन्होंने डेयरी टेक्नोलॉजी कॉलेज, जो कि प्रदेश का पहला ऐसा कॉलेज होगा जो कि डेयरी के क्षेत्र पर टेक्नोलॉजी की आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगा, वो उज्जैन में स्थापित किया जाएगा। और ओलंपियाड शतरंज में भारत के लिए बहुत गर्व का क्षण रहा, पुरुष और महिला दोनों के क्षेत्र में हमने गोल्ड जीता है। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईएसएमआर जो है इसका मुख्यालय नई दिल्ली में भी इसको हाल ही में सम्मानित किया गया अच्छे कार्यों के लिए। और क्वाड जिसकी बैठक अभी यूएसए में हुई थी, इन्होंने एक कैंसर मूनशॉट पहल की क्या करी है, शुरुआत करी है। शुरुआत आज के पहले प्रश्न के साथ कि जो एशियाई सर्वोच्च लेखा परीक्षा संस्थान है, संगठन है, इसकी स्थापना कब हुई थी। देखिए जो इसकी स्थापना हुई थी 1979 में हुई थी, लेकिन खबरों में क्यों है? खबरों में इसलिए है कि अभी हाल ही में क्या हुआ है कि इसकी नई, नई दिल्ली में 16वीं बैठक का आयोजन किया गया एएसओएसआई की, ठीक है। और ये एक प्रकार का लेखा परीक्षण संस्थान है, जैसे हमारे भारत का कैग है, सीएजी है, जिसको हम लोग नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कहते हैं। तो 2024 से लेकर के 2027 के लिए जो एएसओएसआई है इसका अध्यक्ष किसको चुना गया है? हमारे देश के जो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है, कैग हैं, उनको चुना गया है। और पूरे एशिया, क्योंकि ये भारत का संस्थान है, ठीक इसी प्रकार से जो एशिया के पूरे संस्थान होता है वो एएसओएसआई होता है, जो कि एशिया का सर्वोच्च लेखा परीक्षण संस्थान होता है, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के अनुभव होते हैं, शेयर किए जाते हैं। तो ये एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक का संगठन होता है। 7 क्षेत्रीय समूह में इसको बांटा गया है। तो इसकी जो स्थापना हुई थी 1979 में हुई थी। तो एएसओएसआई जो है ये Asian organisation for supreme audit institutions है, लेकिन अब इन सबको मिला करके आईएनटीओएसआई है, इंटो एसआई है, ये काहे के लिए है? ये इन सभी संस्थाओं की जो ब्रांच है, जैसे एशिया का एशिया के लिए, अफ्रीका के लिए अफ्रीका का बना दिया उन्होंने, तो 7 क्षेत्रीय समूहों में बांटा, लेकिन सेंट्रलाइज जो संस्थान है, संगठन है, वो ई एन टी ओ एस आई है, ठीक है, इंटो एस आई है।
तो अब क्या हुआ कि अब भारत को इसको आने वाले समय में अगले 2024 से 27 तक इसका अध्यक्षता करने को मौका मिलेगा। एक बड़े इंस्टीट्यूशन में अध्यक्षता करना अपने आप में एक बड़ा सम्मान होता है। तो यहाँ पर होता क्या है, सभी प्रकार के लेखा परीक्षाओं के जो सम्मेलन वगैरह होते हैं, किस प्रकार से नए नए तरीके से ऑडिट किया जा सकता है, ऑडिटिंग के क्षेत्र में क्या कुछ नया किया जा सकता है, ये सारी चीज़ों पे चर्चा परिचर्चा होती है। बात करेंगे अगले प्रश्न की, विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो जो पहली महिला प्रधानमंत्री थी भंडार नायके थी, सिरिमावो भंडार नायके। कहाँ की थी? श्रीलंका की थी। श्रीलंका में फिर से महिला मुख्य प्रधानमंत्री की नियुक्ति की गई है और ये है हरनी अमर सूर्या और इन्होंने श्रीलंका के प्रधानमंत्री के रूप में दिनेश गुणवर्धने जो होते हैं उनका स्थान लिया। ये सोलहवीं प्रधानमंत्री हैं वहाँ की। अब वहाँ पे धीरे धीरे समय जो चीज़ें थी उसको नॉर्मल करने का प्रयास किया जा रहा है। अभी हाल ही में राष्ट्रपति की नियुक्ति की गई थी, अब प्रधानमंत्री की नियुक्ति की गई। ये इस प्रकार से तीसरी महिला प्रधानमंत्री वहाँ की होंगी और ये जो है सिरिमावो भंडारनायके और चंद्रिका कुमार तुंगा श्रीलंका की पहले प्रधानमंत्री रह चुकी हैं। और सिरिमावो भंडारनायके 1960 में श्रीलंका में और विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री थी। और हरिन, हरिणी जो अनुसूरिया अमर सूर्या हैं, इन्होंने डीएवीवी से सोशियोलॉजी में पढ़ाई करी है। श्रीलंका द्वीपीय देश है और राजधानी कोलंबो है। श्रीलंका रुपया वहाँ की मुद्रा है। भारत में ट्रामा सेवा को सबसे पहले किस शहर में शुरू किया गया था? देखिए ट्रामा सेवा जो चलती थी ये कोलकाता में चलती थी। सड़क पर चलने वाली एक प्रकार की ट्रेन होती है। अपने यहाँ ग्वालियर क्षेत्र में भी आपको देखने को मिल जाएगी, वहाँ पे नैरोगेज ट्रेन चलती है। लेकिन ट्रामा जो होती है एक तरह से आप ये कह सकते हो, जैसे इंदौर वगैरह में आई बस चलती है ना, उसी प्रकार से ये चलती है गड़ी गुच्चो होके, बहुत छोटी ट्रेन होती है, एक दो डब्बे की होती है। तो पश्चिम बंगाल में सर, कोलकाता सरकार ने अब इसको क्या कर दिया है, बंद करने की योजना बना रही है। और इसको कोलकाता मात्र एक शहर है जहाँ पे ये सेवा वर्तमान में चल रही थी, तो अब इसको धीरे धीरे करके समेटा जा रहा है क्योंकि अब इसमें उतनी इनकम रह नहीं गई है और काफ़ी कुछ सड़क में भी क्या हो जाता है, ट्रांजैक्शन हो जाता है। तो रो अब वो व्यवस्थाओं को क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे करके ख़त्म कर रहे हैं। तो उसी स्तर पे इसको अब ख़त्म किया जा रहा है। और 1873 में कोलकाता में ही इसकी शुरुआत हुई थी। ये दिल्ली, मुंबई, कानपुर वगैरह सब जगह पे चलती थी। ठीक है, बढ़ेंगे मध्य प्रदेश की तरफ। मध्य प्रदेश के लिए कई चीज़ें बहुत अच्छी हुई हैं इस सप्ताह में। तो उनमें सबसे पहली, मध्य प्रदेश में पहले उच्च न्यायालय के दलित मुख्य न्यायाधीश कौन है? इसके जो पहले दलित न्यायाधीश हैं, वर्तमान में जो मुख्य न्यायाधीश बने सुरेश कुमार कैत, ये मध्य प्रदेश के जो उच्च न्यायालय है उसके पहले दलित मुख्य न्यायाधीश होंगे, अट्ठाईसवें न्यायाधीश हैं और हरियाणा के रहने वाले। संविधान के अनुच्छेद 219 के तहत इनकी न्यायाधीश राज्यपाल के द्वारा इनको शपथ दिलाई गई है। और बात करी जाए उच्च न्यायालय की, जब राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 बना, उसके तहत सबसे पहले उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी 1 नवंबर 1956 को। और पहले इसका जो मुख्यालय था वो नागपुर था, बाद में जबलपुर हुआ। स्थायी पीठ जो मिली जबलपुर मिली और साथ में दो खंडपीठों का भी निर्माण किया गया, इंदौर का और ग्वालियर का।
आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे 2022 के लता मंगेशकर पुरस्कार की। तो इस वर्ष का 2022 का जो लता मंगेशकर पुरस्कार दिया गया वो उत्तम सिंह को दिया गया। उत्तम सिंह एक म्यूजिशियन है, संगीतकार हैं। साथ ही साथ किसको दिया गया है, आ, क्या इनको एक आपसे आगे आने वाले समय में कई प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं। तो पहली बात तो 2023 के लिए जो दिया गया वो किसको दिया गया, सुशी के एस चित्रा को दिया गया, साउथ इंडियन सिंगर है। 2022 के लिए किसको दिया गया, उत्तम सिंह को दिया गया, जो कि क्या है, संगीतकार है। वो गायिका है, ये संगीतकार है। तो बाईस और तेईस, तेईस में लेटेस्ट पुरस्कार आपको एस चित्रा का नाम याद रखना है। सभी को इस क्षेत्र में क्या दिया जाता है, ज़्यादातर पेपर में पूछ लिया जाता है कितने रुपए की राशि दी जाती है, तो 2 लाख रुपए की राशि दी जाती, बाकी की सारी चीज़ें सम्मान स्वरूप जो हमारी संस्कृति है, श्रीफल नारियल, ये सब दिया जाता, ठीक है। और 28 सितंबर को ये पुरस्कार प्रदान किया जा चुका है और राज्य संस्कृति विभाग इसके द्वारा दिया जाता है। शुरुआत 1984 में हुई थी। आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे अगले प्रश्न की कि हाल ही में केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय ने प्रदेश के कितने ग्रामों को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम का पुरस्कार प्रदान किया है। तो बात करी जाए इसकी तो 3 पर्यटन ग्रामों को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम का पुरस्कार दिया है और ये 8 श्रेणियों में, अलग-अलग श्रेणियों में 36 गांवों को पूरे देश में दिया गया है, जिसमें से 3 गांव मध्य प्रदेश के हैं। तो मध्य प्रदेश के एक प्राणपुर को दिया गया है, दूसरा सावरानी को दिया गया, लाड़ापुर खास को दिया गया है, जो कि पर्यटन की श्रेणी में 3 गांवों को पुरस्कृत किया गया है। और भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय के द्वारा पर्यटन दिवस के दिन सम्मानित किया गया है और ये चंदेरी से लगे हुए हैं, अपनी अपनी कलात्मकता के लिए जाने जाते हैं और पर्यटन के क्षेत्र में काफ़ी कुछ इनोवेशंस मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग के द्वारा किए जा रहे हैं। ऐसा कोई महीना नहीं है जब मध्य प्रदेश के पर्यटन विभाग को लगातार सम्मानित नहीं किया जा रहा। इसी की वजह से हमारे प्रदेश में लगातार पर्यटकों का आवागमन भी क्या हो रहा, बढ़ रहा है। पर्यटन अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में मध्य प्रदेश की एक बहुत बड़ा योगदान भी दे रहा है। बढ़ेंगे आगे की तरफ और आपको जानकारी देंगे कि यदि आप सोशियोलॉजी और उद्यमिता का सेपरेट कोर्स परचेज करना चाहते हैं, वीडियो कोर्स, तो exam guruji के ऐप से परचेज कर सकते हैं। इसकी ज़्यादा जानकारी नीचे दिए गए नंबर पे आपको मिल जाएगी। पढ़ाई अपनी जोरों से करके रखें। Current Affairs आपका एक भी दिन का नहीं छूट रहा है, आप निश्चिंत रहें। खबरें Current Affairs लाइक रहती हैं तो हम उसको लेकर के आएंगे और कुछ नई चीज़ें भी चालू करेंगे जो धीरे धीरे आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। हमारी और आपकी मुलाकात अगले Current Affairs में होती है, तब तक अपना पढ़ाई चालू करके रखें। पीडीएफ Telegram चैनल पे लगातार अपडेट्स की जा रही हैं, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।